नमस्कार दोस्तों, एंटीबायोटिक सीरीज में आपका स्वागत। तो अब हम लोग यहां से शुरू करने जा रहे हैं आधुनिक राजस्थान का इतिहास की एंटीबायोटिक। तो राजवंशी इतिहास की एंटीबायोटिक अलग हो गई आपकी, आधुनिक राजस्थान की एंटीबायोटिक आपकी अलग हो जाएगी इतिहास की। राजवंशी इतिहास में आगे कंटिन्यू आपकी जुड़ती रहेगी, आपके आधुनिक इतिहास में कंटिन्यू जुड़ती रहेगी और भूगोल की एंटीबायोटिक आपकी अलग बन जाएगी। तो जहां से चलेगा वहां एंटीबायोटिक कंटिन्यू आपके जुड़ती जाएगी और पॉलिटिकल साइंस के एंटीबायोटिक और शुरू करेंगे आपके, तो वे भी आपके कंटिन्यू उसमें जुड़ते रहेंगे। ठीक है, अलग अलग आपकी प्लेलिस्ट होगी एंटीबायोटिक की। देखिए, जहां से हम इतिहास पढ़े, राजस्थान का इतिहास जहां से शुरू होता है आधुनिक वाला, बिना अंग्रेज राजपूत संबंधों को समझे पढ़े हम लोग अगर किसान आंदोलन पढ़े, प्रजामंडल आंदोलन पढ़े, एकदम बेकार है। सबसे पहले कि अंग्रेज राजपूत संबंध, कि आपके जिस प्रकार से मुगल राजपूत संबंध पढ़ते हो वैसे अंग्रेज और राजपूतों का संबंध रहेगा, क्या संबंध रहेंगे आपके, उसी पे तो पूरा आपका आधुनिक राजस्थान का इतिहास टिका हुआ है। तो क्या कहानी बनती है उस पर जरा हम लोग बात करते देखिए, बहुत गौर से आपको समझना है कि आप लोगों के एक एक पॉइंट को इसको समझना है, क्या बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बिना आधुनिक इतिहास पढ़ मत लेना, पहले बता रहा हूं, वरना रट्टा बेशक मान लेना, समझ में नहीं आएगा। इतिहास ये कहता है कि मुझे आप ठीक वैसे ही पढ़िए जैसे मैं घटा हूं, मेरे साथ छेड़खानी मत कीजिए मित्रों। देसी राज्य के शासक आपसी झगड़ों में उलझने लगे। पहला पॉइंट है कि आपके देसी राज्य यानी राजस्थान के जो राजा है आपसी झगड़ों में उलझ रहे हैं। तो उलझ रहे हैं तो वे सोच रहे हैं कि यार हम मदद किसकी लें। तो एक जाति है मराठे और पिंडारी, जो पैसे लेते हैं, पैसे के बदले में लड़ने के लिए आ जाते हैं, जिसके पक्ष में आता है उसे ही जिता के चले जाते हैं। तो एक होड़ सी लग गई कि यार हम भी उसे बुलाए, हम भी उसे बुलाए, और यहां से मोटी रकम लेके चले जाते हैं। जो मोटी रकम यहां से लेके चले जाते हैं, अब राजा रोज रोज तो झगड़ा करते नहीं है, अभी तो पैसे के भूखे आएंगे, आएंगे तो क्या करेंगे, उन्होंने लूटमार शुरू कर दी। हमारे राजाओं ने कहा अरे क्यों लूटमार कर रहे हो, तो बोले तुम झगड़ा कर लो, या तो या तुम झगड़ा कर लो। यदि तुमने झगड़ा कर लिया, क्या कहा मैंने, तुमने झगड़ा कर लिया तो हमें लड़ने के लिए बुलाएंगे, पैसे आ जाएंगे। तुम झगड़ा नहीं करेंगे तो हम तुम्हारे ऊपर अटैक करेंगे, तुमसे हम लोग कर यहां से धनराशि लूट के ले जाएंगे। अब राजा क्या हुए, परेशान हुए। तो राजा परेशान, उन्होंने कहा नहीं नहीं ऐसे करते हैं, आप आइए मत, हम आपको घर बैठे ही भिजवा देंगे। क्या कहा, नहीं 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 आप आइए मत, आपको हम ऐसे करेंगे, घर बैठे ही भिजवा देंगे। हमारे राजाओं ने धीरे धीरे टैक्स और लगान यानी कर, कर आपके किनको देना शुरू कर दिया, मराठों को। आए थे मदद करने के लिए, बुलाया था हमने, ऐतिहासिक भूले देखिए, बुलाया था हमने, परेशान हुए हम। अब अंग्रेज आए, अंग्रेजों के पेट में दर्द हुआ कि यार ये जो धनराशि मोटी रकम मराठों को जा रही है, ये धनराशि को हम कैसे लें, हम कैसे लें। तो वे राजाओं के मित्र बनने का प्रयास करें।
पहले कहेंगे हम एक दूसरे की सहायता करते हैं, हम एक दूसरे की सहायता करते हैं, यानी हम एक दूसरे के <clears throat> सहायक होंगे, आप हमारी मदद करना, हम आपकी मदद करेंगे। तो ये आपके अंग्रेज राजपूत संबंध यहां बन जाएंगे। आपस में एक दूसरे को पराजित करने के लिए राजपूत नरेश मराठे और पिंडारियों को सहयोग लेने लगे। बात क्लियर हुई। सहयोग के बदले राजाओं द्वारा इन्हें बहुत बड़ी धनराशि देनी होती थी, बहुत बड़ी धनराशि देनी होती थी। धीरे धीरे मराठों ने राजपूत शासकों की कमजोरियों को समझ लिया, इनके राज्यों मराठों ने लूट मार शुरू कर दी। बात समझ आ गई होगी। इन सबसे समस्त राजपूताना प्रदेश आतंकित हो गया, समस्त राजपूताना प्रदेश आतंकित हो गया। राजपूत नरेश मराठों को कर और खिराज देने लगे। राजपूत नरेश है किन को टैक्स देने लगे, कर और खिराज किन को दे रहे मित्रों? मराठों को दे रहे। दुर्भाग्य रहा है हमारा राजस्थान का। देसी नरेशों ने मराठों से परेशान होकर उनके विरुद्ध अंग्रेजों से सहयोग मांगा। अब परेशान हो गए, राजाओं ने कहा अंग्रेजों हमें सहायता कीजिए, और अंग्रेज राजाओं का सहयोग करेंगे, लेकिन जो खिराज मराठों को दिया जाता है वे खिराज कंपनी को दिया जाएगा। मदद तो करेंगे, लेकिन जो टैक्स आप उनको दे रहे हो वे टैक्स हमें दीजिए। अब आगे देखिए, मराठों के आतंक के कारण राजाओं ने अंग्रेजों से संधियां शुरू करने दिया। क्या कर ली? संधियां शुरू की। और वे संधियां किस प्रकार शुरू कर रही है भी देख लीजिए आप लोग। ये देखिए, ये आपके संधि आ गई। तो दो प्रकार की संधियां करेंगे राजा लोग अंग्रेजों से। कितने? दो प्रकार की संधियां करेंगे। एक संधि है जिसे हम सहायक संधि कहेंगे, और आज हम इसमें सहायक संधि की ही बात करेंगे। लेकिन मैं डायरेक्टली आपको सहायक संधि पढ़ा देता मित्रों, आप मजा नहीं आता है ना। और अब शानदार मजा आ रहा है मेरे भाइयों मेरी बहनों, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। निश्चित तौर से RAITHAN आने वाले समय में कारगर सिद्ध होगा राजस्थान जीके का, मैं आपको भरोसा दिलाता हूं इस बात का, वादा करता हूं मैं आपसे। और ये टेलीग्राम पे PDF जा रही है, वहां से आप राजवंशी इतिहास पढ़े हुए आधुनिक इतिहास की PDF ले लेना। अब क्या हुआ, राजाओं ने कहा कि ऐसे करेंगे, हम तुम्हारी सहायता करेंगे, तुम हमारी सहायता करना, हम एक दूसरे की आपस में सहायता करेंगे। राजा ने कहा तुम चालाक बहुत तो हमने सुना। उन्होंने कहा नहीं नहीं यार, क्या चालाक है, तुम हमारी मदद करना, हम तुम्हारी मदद करेंगे। संधि का नाम क्या लाएगा? सहायक संधि कहलाएगी, यानी सहायक संधि कहलाएगी। अगर मराठों ने तुम्हारे ऊपर अटैक किया हम मदद करेंगे, हमारे ऊपर अटैक किया। राजा ने कहा अच्छी बात है, अंग्रेज तो बहुत अच्छे लोग हैं, उन्हें पता नहीं था कि आगे चल के इन संधियों के परिणाम क्या निकलेंगे। सत्रह सौ अट्ठानवे में लॉर्ड वेलेजली ने भारत में सहायक संधि प्रथा प्रारंभ की और भारत में सर्वप्रथम सहायक संधि की वे हैदराबाद के निजाम ने की थी। सहायक संधि का मतलब आपस में एक दूसरे की सहायता करेंगे और एक दूसरे के शत्रु को शरण नहीं देंगे, एक दूसरे के शत्रु को शरण नहीं देंगे, दोनों बातें तय हुई। अब देखिए, राजस्थान में सबसे पहले सहायक संधि के मैदान में भरतपुर के सबसे पहले रण में कौन आया? भरतपुर का राजा आया। सहायक संधियों के रण में पहले भरतपुर आया, रण का मतलब रणजीत सिंह। सबसे पहले सहायक संधि भरतपुर के राजा रणजीत सिंह ने की। अब देखिए यहां दो तिथि मिलेगी, उनतीस सितंबर 1803, उनतीस सितंबर 1803 संधि की तिथि है, ये ध्यान रखना आप लोग। और उसे गवर्नर द्वारा जो पुष्टि दी गई वे 22 अक्टूबर 1803, इसलिए कई जगह आपको डेट में गलतियां मिलती है। अब भरतपुर के राजा रणजीत सिंह ने संधि कर ली, क्या तय हुआ?
हम एक दूसरे की मदद करेंगे। तो सबसे पहले संधि करने वाली रियासत राजस्थान की सहायक संधि, आश्रित नहीं, अधीनस्थ नहीं, सहायक संधि भरतपुर के राजा रणजीत सिंह। लेकिन अब क्या हुआ, 1804 में इसने संधि का क्या किया, महाराजा ने अंग्रेजों के विद्रोही जसवंत राव होलकर को शरण दे दी। तय क्या हुआ, हम एक दूसरे के शत्रु को शरण नहीं देंगे, लेकिन इन्होंने क्या दे दी, शरण दे दी। तब इन्होंने शरण दी, अब अंग्रेज क्या करेंगे, अटैक करेंगे। और अंग्रेज अधिकारी कौन आया, लॉर्ड लेक। 1805 में भाई खूब आक्रमण किया पांच बार, पांचों बार ही असफल हो गया, अंग्रेजों की पार नहीं। इसलिए कहते हैं लोहागढ़ के दुर्ग को कोई नहीं जीत पाया, ऐसा आप लोग पढ़ते हो। अजय दुर्ग है, यही कारण है, और अंग्रेज नहीं जीत पाए, वे कहानी यही बनी हुई है। तो लोग कहते हैं लॉर्ड लेक का मान मिट्टी मिल गया, मिल गया भाई, मिट्टी के लिए हम जीत नहीं पाया। 1805 में दोनों पक्षों के मध्य पुनः संधि हुई। सवाल कितने बन गए, तीन। सबसे पहले संधि करने वाली रियासत भरतपुर के राजा रणजीत सिंह। दो बार संधि का सबसे पहले उल्लंघन भी इन्होंने किया है, एक दूसरे के शत्रु को शरण दी है तो उल्लंघन भी इन्होंने किया है। तो सबसे पहले उल्लंघन करने वाली रियासत भरतपुर, आपके दो बार सहायक संधि करने वाली रियासत भरतपुर, क्योंकि पुनः संधि कर रही है। अब बात आती है आपके व्यापक की। अब आपसे क्या कह रहा है, नहीं नहीं हमें तो बताइए, पहले से कोई मतलब नहीं है। राजस्थान में, राजस्थान में सबसे व्यापक एवं विस्तृत संधि किसने की, राजस्थान में सबसे व्यापक एवं विस्तृत संधि किसने की? बात आए तो देखो अलवर वाले से, भरतपुर के राजा रण में आए सबसे पहले, अलवर वाले सर आए और बक बक करके चले गए। यानी अलवर के महाराजा बख्तावर सिंह ने सबसे विस्तृत व्यापक संधि की। और देखो ध्यान रखना कि अलवर ने संधियों के विरुद्ध लासवाड़ा के युद्ध में अंग्रेजों की सहायता दी। सिंधिया क्या तय हुआ, हम एक दूसरे का साथ देंगे। तो भरतपुर के राजा साथ नहीं दे रहा, वे तो विद्रोहियों को शरण दे रहा है। और अलवर का राजा कह रहा है मैं संधि को ढंग से करूंगा, मैं आप युद्ध लड़िए किनसे, सिंधिया से, मराठों से युद्ध लड़ना अंग्रेजों, मैं आपकी सहायता करूंगा। लासवाड़ी का युद्ध मराठों और अंग्रेजों के मध्य हुई और उसमें सहायता कौन कर रहा है, भरतपुर के राजा, नहीं सॉरी अलवर के राजा कौन कर रहे हैं, बख्तावर सिंह। तो ये बात आपको अच्छी तरीके से आनी चाहिए। तो ये आपके सहायक संधियों का मामला खत्म हुआ। अब ये सहायक संधियां इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है जितनी आश्रित संधियां हैं, लेकिन इतिहास यहीं चलेगा। सबसे पहले सहायक संधि करने वाली भरतपुर के राजा रणजीत सिंह ने की सितंबर 1803 में। आपके संधि का उल्लंघन करने वाला भरतपुर का राजा रणजीत सिंह, जसवंत राव का दो बार संधि करने वाली भरतपुर रियासत। अलवर ने सबसे व्यापक एवं विस्तृत संधि की, इसीलिए लासवाड़ी के युद्ध में अंग्रेजों के पक्ष में अलवर की सेना गई। तो मित्रों लगातार बने रहना सीरीज में, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, घंटे निशान दबा देना और लगातार बने रहे, शानदार देके जाऊंगा। राम राम साहब, धन्यवाद।